नमस्कार फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर एन नीरज अपने चैनल Baba homoeo nilay में आप सभी का यथोचित अभिवादन करते हैं। आज हम लोग जानेंगे irritable bowel syndrome के विषय में। इस समस्या को कम करने के लिए कुछ कारगर होम्योपैथिक मेडिसिन के विषय में भी हम लोग जानकारी लेंगे। फ्रेंड्स, irritable bowel syndrome बड़ी आंत, लार्ज इंटेस्टाइन को प्रभावित करने वाली एक आम बीमारी है। इस समस्या से पीड़ित व्यक्ति को पेट में दर्द एवं मरोड़ होना, सूजन, गैस, कब्ज और दस्त ये मुख्य लक्षण है। शुरुआत में खान-पान, जीवन शैली में बदलाव एवं तनाव को कम करके इसके लक्षणों को नियंत्रित किया जा सकता है। इस समस्या से पुरुषों की अपेक्षाएं महिलाएं अधिक प्रभावित होती हैं। महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान irritable bowel syndrome की समस्या बढ़ जाती है। कुछ महिलाओं में प्रेगनेंसी के दौरान भी irritable bowel syndrome के जो लक्षण हैं वो दिखाई पड़ते हैं। Irritable bowel syndrome को ठीक करने के लिए कुछ विशेष इलाज मौजूद नहीं। हाँ, जीवन शैली में बदलाव करके, साथ ही कुछ घरेलू उपाय करके, जैसे एक्सरसाइज, योगा और कुछ मेडिसिन लेकर इनके लक्षणों को हम लोग नियंत्रित कर सकते हैं। जैसे पहला है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज तनाव को कम कर देती है। प्रतिदिन एक्सरसाइज करने से irritable bowel syndrome की समस्या नियंत्रित होती है और ठीक भी हो जाती है। दूसरी है लाइट फूड। एक इस समस्या से पीड़ित व्यक्ति अगर हल्का भोजन करते हैं तो इस समस्या को कुछ हद तक नियंत्रित की जा सकती है। फाइबर युक्त खाद्य पदार्थ ले, जैसे फल, सब्जियां, खाने में अखरोट, इन चीज़ों को शामिल करने से भी irritable bowel syndrome नियंत्रित रहती है। कम मात्रा में डेयरी प्रोडक्ट लेनी है, पनीर, दूध का सेवन कम करें। मसालेदार और स्पाइसी भोजन, तली भुनी भोजन, खट्टी भोजन और साथ ही खाने में सेम को शामिल न करें विशेषकर, यह भी irritable bowel syndrome के लक्षणों को बढ़ा देती है। Irritable bowel syndrome से बचने के लिए स्ट्रेस यानी तनाव को हम ना लें, इससे हम बचें। खान पान पर विशेष ध्यान दें, साथ ही नियमित एक्सरसाइज एवं योगा करें। आइए जानते हैं irritable bowel syndrome में कारगर कुछ मुख्य होम्योपैथिक मेडिसिन के विषय में। फ्रेंड्स, irritable bowel syndrome में जो बहुत ही इफेक्टेड और कारगर मेडिसिन है होम्योपैथ की, उसमें पहला है नक्स, नक्स भूमिका थर्टी पावर, दूसरी है सल्फर थर्टी पावर, तीसरी है कोलोसिन मदर टिंचर, चौथी है लिलियम टिक थर्टी पावर, पांचवी एंटीम क्रूड, छठी आर्सेनिक एल्बम थर्टी पावर, सातवीं है लाइकोपोडियम थर्टी पावर, आठवीं है पोडोफाइलम थर्टी पावर। इसी तरह से अर्जेंटम नाइट्रिकम भी irritable bowel syndrome की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। जो अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी पावर है, यह इस बीमारी की मुख्य मेडिसिनों में से है। ये कुछ मुख्य जो मेडिसिन है जो सिम्टम्स के आधार पर होम्योपैथ में चलती है, इसको मैंने बताई। अब मैं बताने जा रहा हूं वैसी होम्योपैथिक मेडिसिन जो मैं खुद अपने से इस बीमारी से प्रभावी व्यक्ति को देता हूं और बहुत ही अच्छी काम करती है। जो क्रम मैं इलाज के लिए irritable bowel syndrome में प्रयोग करता हूं, उसे मैं आपको बताने जा रहा हूं। फ्रेंड्स, आपसे एक आग्रह है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं या मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक करें। आइए जानते हैं वो मेडिसिन जो मैं खुद irritable bowel syndrome से प्रभावित मरीज को देता हूं और यह बहुत ही कारगर होती है, सफल होती है इन irritable bowel syndrome के लक्षणों को कम करने में। और होम्योपैथ ऐसी मेडिसिन है कि लक्षणों के आधार पर ही इसे मेडिसिन को दी जाती है और सटीक बैठने पर कोई भी बीमारी हो ठीक हो जाती है। और मैंने irritable bowel syndrome के कुछ मरीजों को पूर्णतः ठीक भी किया हूँ और वही तरीका मैं आपको क्रम जो मेडिसिन का मैं देता हूँ अक्सर वह मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहली है sulphur thirty power. Sulphur thirty power सुबह में बासी पेट दो बूंद।
से डायरेक्टली टंग पर ले सकते हैं या एक चम्मच ठंडी पानी में दो बूंद दवा गिराकर सुबह बासी पेट लेनी है। दूसरी दवा है नक्श भूमिका थर्टी पावर शाम के टाइम। इवनिंग में दो बूंद दवा डायरेक्टली टंग पर या एक चम्मच ठंडे पानी में डालकर ले। इसकी जो तीसरी दवा है वह है colocynth Q, colocynth mother tincture. इसे लगातार लेनी है। इस इस कोलोसिंथ मदर टिंचर मेडिसिन को दस बूंद दवा तीन बार करके लेनी है। दस बूंद दवा तीन बार थोड़े से पानी में उसको डाल देनी है, सुबह बासी पेट, दोपहर और शाम के टाइम खाने से पहले लेनी है। और साथ ही अर्जेंटम नाइट्रिकम दस दिन सल्फर नक्स जब हम पेशेंट को दे देते हैं तो इस मेडिसिन को बंद कर देने, बंद कर दे और बंद करने के बाद अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी पावर दवा हम शुरू करते हैं। इसकी दो बूंद दवा तीन बार करके सुबह, दोपहर, शाम मरीज को लेनी है, इसे कंटिन्यू लेनी है। अर्जेंटम नाइट्रिकम और कोलोसिंथ जो दवा है इसको कंटिन्यू करनी है। दस दिन सल्फर नक्स लेकर बंद करके अर्जेंटम नाइट्रिकम शुरू करनी है, जो कंटिन्यू करनी है कोलोसिंथ मदर टिंचर के साथ। कोलोसिंथ जो मदर टिंचर है दस बूंद तीन बार लेनी है, या नक्श और सल्फर के साथ भी चलेगी, और अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी पावर जो हम दस दिन के बाद लेंगे उसके साथ भी यह दवा चलेगी। जो ये कोलोसिंथ मेडिसिन है इसकी लक्षण है गति करने से पेट में दर्द होती है, हरा पीला और बहुत ही बदबूदार मल होती है, साथ ही मल पास करते समय दर्द होती है। और अर्जेंटम नाइट्रिकम जो मेडिसिन है उसकी जो सिम्टम्स है वह है, इसमें जो मरीज होता है वह बहुत ही मार्मिक और सहज होता है, साथ ही उसे गर्मी बर्दाश्त बिल्कुल नहीं होती है। ऐसे पेशेंट को जो सिम्टम्स मिल रही है यह मेडिसिन बहुत ही अच्छी काम करती है। और जो इरीटेबल बाउल सिंड्रोम है ये सिम्टम्स अधिकांशतः मिलती रहती है, तो ये मेडिसिन बहुत ही अच्छी काम करती है। तो आप सिम्टम्स देख लें, साथ ही जो और सारी मेडिसिन जो मैंने पहले वर्णन की, अगर वो उनके सिम्टम से भी, लक्षण से भी अगर मरीज टैली कर रहा है तो उन दवाओं को भी हम प्रयोग कर सकते हैं। इसलिए जब भी आप कोई मेडिसिन ले तो नज़दीकी जो होम्योपैथिक चिकित्सक हों उनसे परामर्श लें, उनके बाद ही मेडिसिन का प्रयोग करें। Thank you, धन्यवाद।